स्टोरी नमबा थोटी वन राजा सुमकंत को महरशिब रुगु द्वारा पता चल गया कि उसे कुछ धरोग क्यों हुआ था राजा सुमकंत अपनी पत्नी और अमात्यो सहीत महरशिब रुगु के आश्रम में पहुचे महरशिब रुगु ने उन्हें बताए कि यह उनके पुर्वजन्मों के पाप के कारण है महरशिब रुगु ने अपने ग्यान शक्ति द्वारा राजा के पुर्वजन्म के बारे में जान लिया था और अब उनको सुनाने के बारे में पूछ रहे थे राजा ने सुनने का आगरह किया, महर्शी ब्रुगु ने बताना शुरू किया तुम पुर्वजन्म में एक धन्वान वैश्य के लाडले पुत्र थे तुमारा नाम कामत था, तुमारे माता का नाम सुलोचना था तुम मिंध्याचल के पास कौलहर नामक गाउ में रहते थे तुमारा लालन पालन बड़े ही लाड़ पयर के साथ हुआ था तुमारी पत्ने भी अत्यांत सुन्दर थी, उसका नाम कुटुम बीनी था तुमारी पत्नी सुशिला थी और तुम्हें भी अपने जिम्मेदारिय को निभाती हुए देखना चाहती थी लेकिन तुम एक बुरे पती साबित हुए माता पिता जब जिन्दा थे तब तक तुम उनके सामने अच्छे से रहते थे लेकिन उनकी मृत्यू के बाद तुम अपना रंग दिखाने लगे तुम अनाचार में लिपत हो गए तुम अपने पत्नी की एक नहीं सुनते थे तुम्हारा बुरा व्यवहर अपनी चरम सिमा पर था तुम अपनों से भी द्वेश और गुरूरता का व्यवहर किया करते थे हत्या जैसे घुरूनीत कारिय को तुम सामान्य मानने लगे थे पिडित व्यक्ट्यों ने तुम्हारे खिलाफ राजय से नयाय मांगा अभियोग चला और तुम्हें राजय के सिमा के बाहर जाने का आदेश मिला तो फिर तुम निर्जनवन में रहने लगे निर्जनवन में रहते हुए तुम लोगों को लूटा करते और उनकी हत्या किया करते एक दिन दोपर के समय गुनवर्दक नाम का एक विद्वान ब्राम्हन अपनी पत्नी को लेने के लिए ससुराल जा रहा था तुमने उस युवक को पकड़ कर लूट लिया अब वह प्रतिरोद कर रहा था तब तुम उसे मारने लगे वह चिला कर कहता रहा कि उसे मत मारो तुम गुस्से में इतने भरे थे कि तुमने उसकी एक भी बात नहीं मानी उसने भी तुमें शाप दिया मेरी हत्या के पाप से तु सहस्तर वर्षों तक नर्क भूगेगा फिर भी तुमने उसका सिर काट दिया मरशिब्रुगु ने राजा से कहा कि तुमने ऐसे नीर अपराद लोगों की एक नहीं बल्कि कई हत्याई की है लेकिन बुड़ाबा आने पर तुमारे जो सातिदार थे उन्होंने तुमारा साथ छोड़ कर पास के जिर्न मंदिर में जा पहुचे वह भगवान गनेश का मंदिर था पता नहीं कैसे भगवान गनेश की प्रतिमा को देखकर तुमारे मन में भक्ति भावजा गुरुद हुआ तब तुम नीरहार रहे कर उनकी उपासना करने लगे उससे तुमारा रोग भी कम हुआ तुमने अपने साथियों से बचा कर बहुत सा धन इकठा कर लिया था वह धन तुमने मंदिर के जिर्नोधार के काम में लगा दिया इस कारण तुम कू विख्यत से सू विख्यत हुए फिर तुमारी मृत्य होने के पश्यत तुम यमराज के सामने खड़े कर दिये गए उन्होंने तुमसे पूछा कि तुमने अच्छे और बुरे दोनों ही कर्म किये है दोनों के फल तुमें भोगने होंगे तुम बताओ पहले कौन से फल भोगना जाते हो अच्छे या बुरे राजा ने सबसे पहले पुन्य कर्मों को भोगने की इच्छा जताई इसलिए फिर उसे राजकुल में जन्म लेने के लिए भेश दिया गया पहले के जन्म में उसने भगवान गनेश का मंदिर बनवाय था इसलिए उसे सुन्दर शरीर मिला यह कैकर महरशी ब्रुगु कुछ देर रुके क्योंकि उन्होंने देखा कि राजा को उनके द्वारा बताई गई बातों पर शंका हो रही है तबी महरशी के शरीर से असंख्य विक्राल पक्षि उत्पन्न होकर राजा की और जप्टे उनकी चोच बड़ी तीखी थी वे राजा के शरीर को नोच-नोच कर खाने लगे इस कारान राजा के शरीर में असय पिड़ा होने लगी राजा ने उनके कथन पर शंका व्यक्त की थी इसलिए महरशी जोकी हमेशा सच बोला करते थे उनके शरीर से असंखे विक्राल पक्षी प्रकट हो जाते थे और उनके हुंकार से ही भस्म भी हो जाते थे इसके बाद राजा ने रोते हुए रिशी से शमा मांगी महर्शी ने कहा कि तुम पर भगवान गनेश की कृपा है वही तुमारे सारे पापो को दूर कर सकने में समर्थ है इसलिए तुम भक्ती भाव से और श्रधा पूर्वक उनका पापनाशक चरित्र सुनो जो गनेश पुरान में लिखा गया है इसके बाद की कहानी अगले वीड चाल रही है धन्यवाद